आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello, the question is One of these is not an amino acids तो question का मतलब है नेचे दे गए options में जिसमें amine group और carboxyl group present होते है यह amino acid की general structure है एक amino group है एक carboxylic group है और एक R group जो hydrocarbon group है ठीक है तो अब हम options देखेंगे और इन में से ही जो compound amino acid नहीं है उसे हम चूज करते है तो पहला option, option A है tryptophan यह tryptophan का structure है तो चलिए देखते हैं कि यह amino acid की structure को satisfy करता है या नहीं तो एक amino group है और एक carboxylic group है और यहाँ पर C है और यह जो group है ऊपर यह हाई एक hydrocarbon है तो यह एक amino acid है देखें उसके बाद option B है यूराइसल यह यूराइसल का structure है तो यहाँ पर हम amino group तो देख सकते है पर उसके बाद carbon अगर यहाँ पर है यहाँ पर भी हो सकता है पर C O O H group या carboxylic acid का group नहीं है और यह amino acid की basic structure की format को present नहीं कर रहा है अब देख सकते हैं और यह amino acid की basic structure के साथ दिखे तो यह एक amino acid नहीं है उसके बाद lysine है यहाँ पर हम देख सकते हैं की carboxylic acid का group है amino group है और यहाँ पर carbon है और यहाँ पर एक R group है तो यह भी एक amino acid है और यहाँ पर glycine है glycine का शक्चर यहाँ पर देख सकते हैं की यह एक amino group है एक carboxylic acid है तो यहां पर carbon होका और HH, एक हेज को हम R consider कर सकते हैं, अब यहां पर देख सकते हैं, यह अमाइन ग्रूप है, और carboxylic acid का group है, और दो हेज, H है carbon की आजरुआ जुमे, और एक हेज को हम R ग्रूप consider कर सकते हैं, तो यह भी एक amino acid है, हमें मिला सिर्फ यूरासिल एक compound है यहां पर जो amino acid का basic structure को satisfy नहीं कर रहा है, तो option B हुआ हमारा right answer, thank you.